हेलो एवरीवन, मैं Jitendra Bagdi आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, हम स्पेशल रूप से Assistant Professor Paper 3rd की जो बजट समीक्षा है उसको लेकर के आज हम एक रैपिड रिवीजन क्लास लेके आए हैं, जिसमें बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे जो बजट से संबंधित हैं और एग्जाम में इनके आने की संभावना 101% रहेगी, यानी कि ये वो संभावित प्रश्न है जो एग्जाम में ऐसे कैसे आपको देखने को मिल सकते हैं। तो सभी मेरे साथ जो जुड़ गए हैं उन सभी का स्वागत है, अभिनंदन है। और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि असिस्टेंट प्रोफेसर आने वाले 6-7 दिन में आप लोगों के लिए ये क्लास बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। वैसे मैं ज़्यादा लंबी और बड़ी क्लासें नहीं लेता हूँ, आप सभी को विदित है, फिर भी हमारी छोटी क्लास होती है, लेकिन छोटी क्लासें बड़ी महत्वपूर्ण होती है, जिसमें केवल आपको सिलेक्टेड प्रश्न ही आपको क्या किए जा रहे हैं, पढ़ाए जा रहे हैं। तो स्वागत अभिनंदन है। और आज की क्लास में पहला प्रश्न आप लोग देखिएगा, ये क्लास वैसे क्लास 3 है, इससे पहले मैंने दो क्लासें और डाली हुई है, है ना, ये ध्यान रखना। क्लास ये क्या हो जाएगी हमारी तीसरे नंबर की क्लास है, ओके, ये हमारी तीसरे नंबर की क्या है क्लास है। इससे पहले मैंने दो क्लासें और डाल दी है, तो आप वो भी जरूर देखिएगा। और मैंने बहुत सारे मॉडल पेपर आपको पढ़ाए हैं, किसके लिए, इसके लिए, क्या नाम है, एपी के लिए, ओके। चलो भाई, पहला प्रश्न है आपकी श्रृंखला का, राज्य की स्थिर मूल्यों पर जीएसडीपी यानी ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट की वृद्धि दर है 2.37%, 4.8%, 11.4% और 7.5%। तो ध्यान रखना इसका राइट आंसर हो जाएगा 11.4% इसकी क्या है वृद्धि रेट रही है। राज्य का जो स्थिर मूल्य जो होता है उस पर हमारी जो शुद्ध कौन सी वाली स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट जो है वो कितनी रहने वाली है, तो वो रहने वाली है 11.4%। ध्यान रखना ये आंकड़ा 11.4% है। अगला है क्वेश्चन संख्या 2, राज्य की प्रचलित मूल्यों करंट प्राइस पर जीएसडीपी औसत वृद्धि दर कितनी है? 9.68%, 7.5%, 10.4% और 12.4%। तो इसमें आपसे पूछा है राज्य की प्रचलित मूल्यों पर जो करंट प्राइस होता है उस पर जीएसडीपी औसत वृद्धि दर कितनी है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा 9.68%। ध्यान रखना भाई 9.68% इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। अगला है क्वेश्चन संख्या 3, राजस्थान का स्थिर मूल्यों पर जीएसडीपी के आधार पर देश में कौन सा स्थान है भाई? प्रथम, द्वितीय, तृतीय और चतुर्थ। तो ध्यान रखना भाई इस मामले में हमारा राजस्थान जो है पूरे भारत में दूसरे नंबर पे आता है। राजस्थान स्थिर मूल्य जीएसडीपी के आधार पर पूरे देश में कौन से स्थान पे आता है? दूसरे स्थान पर आता है।
अगला है प्रश्न संख्या चार, वर्ष 2023-24 में केंद्र सरकार का राजकोषीय घाटा सकल घरेलू उत्पाद का कितना प्रतिशत है? भाई हमारा जो घाटा है केंद्र सरकार के राजकोषीय घाटे से कितना प्रतिशत है? तीन पॉइंट अट्ठानवे परसेंट, चार पॉइंट सात प्रतिशत, पांच पॉइंट नब्बे प्रतिशत और छह पॉइंट पांच प्रतिशत। तो राइट आंसर हो जाएगा पांच पॉइंट नब्बे प्रतिशत। इसका क्या हो जाएगा? सही जवाब हो जाएगा, यानी पांच पॉइंट नब्बे प्रतिशत हमारा राजकोषीय जो सकल घाटा है केंद्र सरकार की तुलना में कितना प्रतिशत है? पांच पॉइंट नब्बे प्रतिशत है। नेक्स्ट प्रश्न है, बजट 2023-24 के अनुसार राज्य का राजकोषीय घाटा सकल राज्य घरेलू उत्पाद का कितना प्रतिशत है? अभी हमारे से पूछा था केंद्र सरकार की तुलना में, अब पूछा है राज्य में, ठीक है। तो चार पॉइंट उनसठ प्रतिशत, छह पॉइंट दो परसेंट, तीन पॉइंट अट्ठानवे परसेंट और दो पॉइंट पिचहत्तर प्रतिशत। तो ध्यान रखना इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन पॉइंट अट्ठानवे प्रतिशत। भाई क्या है, बजट 2023-24 के अनुसार राज्य का राजकोषीय घाटा सकल घरेलू उत्पाद जीएसडीपी का कितना प्रतिशत है? तो तीन पॉइंट अट्ठानवे प्रतिशत। ध्यान रखना भाई कितना है, तीन पॉइंट अट्ठानवे प्रतिशत है। राज्य के लगभग कितने परिवारों को राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम एनएफएसए के तहत निःशुल्क अन्नपूर्णा फूड पैकेट दिए जाएंगे? पांच करोड़, एक करोड़, तीन पॉइंट पांच करोड़ और दो करोड़। तो ये जो निःशुल्क जो फूड पैकेट योजना चलाई जा रही है अन्नपूर्णा, कितना है भाई इसमें? एक करोड़ परिवारों को या एक करोड़ लोगों को निःशुल्क क्या दिया जाएगा? अन्नपूर्णा फूड पैकेट प्रोग्राम दिया जाएगा। अगला है क्वेश्चन संख्या एट, बीपीएल तथा पीएम उज्ज्वला योजना में शामिल निम्न आय वर्ग के परिवारों को कितने रुपए में एलपीजी गैस सिलेंडर उपलब्ध करवाया जाएगा? अभी देखना, ये जो हमारी जो लास्ट गवर्नमेंट थी उसके बाद में तो हमारी लास्ट गवर्नमेंट ने तो किया था पाँच सौ रुपए का, और जो बीजेपी गवर्नमेंट थी उनका चुनावी जो मैनिफेस्टो था उसमें कितना था? साढ़े चार सौ रुपए। और आज कल में यानी कि पेपर में न्यूज भी आई है कि हमारे वर्तमान जो नवनिर्वाचित सीएम है भजनलाल शर्मा जी ने ये घोषणा की थी, कल शायद टोंक जिले से घोषणा की थी कि ये जो सिलेंडर है वो साढ़े चार सौ में उज्ज्वला परिवार के लाभार्थियों को दिया जाएगा। तो बजट में तो कितना था, जो पिछली गहलोत सरकार थी उसमें तो पाँच सौ रुपये, और अभी नव निर्वाचित जो हमारी सरकार गठित हुई है इसमें कितना कर दिया है? साढ़े चार सौ रुपए। तो आप प्रश्न को थोड़ा सा ध्यान से देखना, अगर वो इस लेवल से पूछ रहा है या पिछली गवर्नमेंट की योजना के तथ्य के आधार पर पूछ रहा है, तो पिछली गवर्नमेंट की पूछ रहा है तो पाँच सौ रुपए है, और वर्तमान गवर्नमेंट अब कितने पे देने की घोषणा कर चुकी है? साढ़े चार सौ रुपए की घोषणा कर चुकी है। हालांकि साढ़े चार सौ तो आ भी नहीं सकता क्योंकि ये तो अभी आज हुआ है, पेपर ऑलरेडी छप चुका होगा हमारा।
नवीन युवा नीति के तहत किसका गठन किया जाएगा? युवा खेल विकास कोष का, युवा कल्याण कोष का, युवा विकास एवं कल्याण कोष का, एक और दोनों का। अभी जो नवीन युवा नीति का गठन किया गया है, इसमें कौन सी कोष या कौन से डेवलपमेंट विभाग का स्थापना किया जाएगा? तो एक तो युवा यूथ डेवलपमेंट और एक वेलफेयर जो कोष है उसकी क्या की जाएगी, स्थापना की जाएगी। तो ध्यान रखना, नवीन युवा नीति के तहत किसका गठन किया जाएगा? युवा विकास और कल्याण कोष का क्या किया जाएगा, गठन किया जाएगा। युवा विकास एवं कल्याण कोष के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है भाई? इस कोष के गठन में 500 करोड़ रुपए व्यय किए जाएंगे। नवीन युवा नीति के तहत इसका गठन किया जाएगा। इस कोष में 200 करोड़ रुपए की रुपए व्यक्तिगत विकास पर खर्च किए जाएंगे और उक्त में से कोई भी नहीं। तो ध्यान रखना, इसमें असत्य पूछा है, इसमें 500 करोड़ रुपए का प्रावधान है, इसलिए ये और ये तो क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। और 200 करोड़ रुपए व्यक्तिगत रूप से विकास पर फंड पे नहीं खर्च किए जाएंगे, इसलिए ऑप्शन संख्या 3 इसका क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो ध्यान रखना ये इसका गलत हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है 11 नंबर पे, राज्य में प्रतियोगी परीक्षाओं में पेपर लीक की होने वाली घटनाओं को रोकने के लिए कौन सा अधिनियम लाया गया है? राजस्थान सार्वजनिक परीक्षा अधिनियम 2022, राजस्थान प्रतियोगी परीक्षा अधिनियम 2022, राजस्थान प्रतियोगी सुरक्षा अधिनियम 2022, राजस्थान प्रतियोगी परीक्षा अधिनियम 2021। तो आपका इसका राइट आंसर आपको चुनना है कि क्योंकि ये सबसे बड़ा मुद्दा, सबसे बड़ी समस्या और हम बेरोजगारों के लिए सबसे बड़ी समस्या बनी हुई है ये। तो ध्यान रखना भाई, राजस्थान सार्वजनिक परीक्षा अधिनियम 2022 में इसका नाम रखा गया है राजस्थान सार्वजनिक परीक्षा अधिनियम 2022, है ना। कहीं प्रतियोगी परीक्षा नहीं होगा, प्रतियोगी शब्द आपको हटा देना है। सार्वजनिक परीक्षा अधिनियम 2022 ये अधिनियम लाया जा रहा है। बजट 2023-24 के अनुसार आगामी वर्ष में कितने मेगा जॉब फेयर्स लगाना प्रस्तावित किया गया है? अब बजट की में बात है, पिछली गवर्नमेंट का आंकड़ा है 250, 100 और 500। तो ध्यान रखना भाई, 100 मेगा फेयर जॉब जो है वो मेलों का आयोजन करना गवर्नमेंट ने लक्ष्य रखा है। तो ध्यान रखिएगा भाई कितने हैं, 100 मेगा फेयर्स जो है उनका लक्ष्य रखा गया है। 13 नंबर का प्रश्न है, मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना के तहत कितने युवाओं को लाभान्वित किया जाएगा? हाँ भाई, ये बजट में बड़ी घोषणा हुई थी, 15,000 तो पहले थे, 10,000, 20,000 और 30,000। अब संख्या बढ़ाकर कितनी कर दी है, 15 में 15 और जोड़ दिए हैं। और संख्या कितनी जा पूछिए भैया, अब मुख्यमंत्री जो निःशुल्क अनुप्रति योजना है, ठीक है, इसमें अब आप लोगों को कितना हजार का इंक्रीमेंट देखने को मिला है, टोटल 30,000 हो चुके हैं, यानी 15,000 और प्लस कर दिए गए भाई, ठीक है। कितने प्लस कर दिए गए हैं, 15,000 और प्लस कर दिए गए हैं।
राज्य के विद्यार्थियों को प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी हेतु आवासीय सुविधा उपलब्ध करवाने के लिए निम्नलिखित में से किसकी स्थापना की जाएगी? राजीव गांधी आवासीय विद्यालय की, विवेकानंद यूथ हॉस्टल्स की, महात्मा गांधी आवासीय विद्यालयों की, एक और दो। अभी जो प्रतियोगी परीक्षाओं में जो विद्यार्थी तैयारी कर रहे हैं उनको सरकार जो है क्या प्रोवाइड करवाएगी रहने के लिए, कौन से हॉस्टल जो है आपको दिए जाएंगे? राजीव गांधी आवासीय विद्यालय, विवेकानंद यूथ हॉस्टल और महात्मा गांधी आवासीय विद्यालय। तो ध्यान रखना भाई, विवेकानंद विवेकानंद यूथ हॉस्टल जो है ये सरकार इनको आवासीय सुविधा हेतु क्या करवाएगी, उपलब्ध करवाएगी। अगला है क्वेश्चन संख्या पंद्रह, सावित्रीबाई फुले वाचनालय में डिजिटल लाइब्रेरी की स्थापना कहाँ की जाएगी? सावित्रीबाई फुले जो वाचनालय है, डिजिटल लाइब्रेरी की स्थापना समस्त जिला मुख्यालयों पर, समस्त ब्लॉक मुख्यालयों पर, समस्त संभागीय मुख्यालयों पर और समस्त ग्राम पंचायतों पर। तो मूल रूप से यह समस्त ब्लॉक मुख्यालयों पर सावित्रीबाई फुले वाचनालय डिजिटल लाइब्रेरी की क्या की जाएगी स्थापना, कहां पर? ब्लॉक स्तर पर, है ना, जो आपका तहसील से एसडीएम जहां ऑफिस होता है ब्लॉक स्तर, वहां पर की जाएगी। अगला है क्वेश्चन संख्या सोलह, मुख्यमंत्री युवा उद्यम प्रोत्साहन योजना के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? इस योजना में 18 से 35 वर्ष के आयु के वर्ग के उद्यमियों को सम्मिलित किया जाएगा। इस योजना पर 100 करोड़ रुपए व्यय किए जाने प्रस्तावित हैं। इस योजना में 5000 युवा उद्यमी लाभान्वित होंगे, उपयुक्त में से सभी। तो इसमें से ध्यान रखना भाई, इस योजना में 35 से 18 वर्ष की आयु के सभी लोगों को शामिल किया जाएगा। इस योजना में 100 करोड़ रुपए व्यय करने की योजना बनी है और इस योजना में 5000 जो उद्यमी हैं उनको लाभान्वित करना सरकार का प्रयास है। तो ध्यान रखना सभी के सभी स्टेटमेंट आपके क्या होने वाले हैं, राइट होने वाले हैं। क्वेश्चन संख्या सत्रह है, मुख्यमंत्री युवा उद्यम प्रोत्साहन योजना के अंतर्गत पुरुष व महिला उद्यमियों को क्रमशः लाभ के अतिरिक्त कितने प्रतिशत मार्जिन मनी दी गई है? दस पॉइंट से लेकर के पंद्रह प्रतिशत, पंद्रह से दस परसेंट, पंद्रह से बीस परसेंट और बीस से पच्चीस परसेंट। मुख्यमंत्री युवा उद्यम योजना एक प्रोग्राम चलाया जा रहा है राजस्थान में, इसके अंतर्गत पुरुष व महिलाओं को कितना लाभ जो है दिया जाएगा? तो पुरुषों को यहाँ पर दस परसेंट और महिलाओं को यहाँ पे कितना दिया जाएगा, पंद्रह प्रतिशत। तो ध्यान रखना, मुख्यमंत्री युवा उद्यम प्रोत्साहन योजना के अंतर्गत दस प्रतिशत पुरुषों को और पंद्रह प्रतिशत किसको दिया जाएगा, महिलाओं को दिया जाएगा। अठारहवां प्रश्न है, विश्वकर्मा कामगार कल्याण योजना का संबंध निम्न में से किससे है? अल्प आय वर्ग की महिलाओं से, हस्तशिल्पी से, माटी कला कारीगरी से और उपयुक्त सभी से। विश्वकर्मा का मतलब होता है जो व्यक्ति हैंड निर्मित प्रकार से या लोहे से संबंधित या किसी भी धातु से संबंधित किसी भी प्रकार की वस्तु का निर्माण करते हैं। तो यहां पर यह योजना है अल्प आय वर्ग की महिलाओं के लिए है, जो हैंड निर्मित हस्तशिल्पी होते हैं उनके लिए है, और जो मिट्टी की कारीगरी करते हैं उन सभी के लिए। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? यह योजना सभी वर्गों के लिए, जो ऑप्शन में आपके दिए गए हैं उन सभी के लिए क्या है, समान रूप से उपयोगी रहने वाली है। अगला है क्वेश्चन संख्या उन्नीस, विश्वकर्मा कामगार कल्याण योजना के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिएगा। विश्वकर्मा काम कल्याण योजना के तहत, इस योजना के तहत आवश्यक उपकरण क्रय करने में सहायता उपलब्ध कराने के लिए दस हजार रुपए का अनुदान दिया जाएगा। इस योजना में एक लाख युवाओं को लाभान्वित किया जाएगा। उपयुक्त में से कौन से कथन सत्य हैं? एक।